जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने YouTube channel Atul tech Bazaar में। दोस्तों आज के इस वीडियो में Realme Buds Q और Redmi Buds S के बीच में कंपैरिजन करेंगे और दोनों में से कौन सा अच्छा है ये मैं आपको बताऊंगा। साथ ही साथ ये भी बताने वाला हूं कि Realme का Buds Q India में कब लॉन्च होने वाला है। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर से आपने चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो यार प्लीज़ से कर लीजिएगा और bell icon को भी प्रेस कर लीजिएगा। साथ ही साथ ऑल नोटिफिकेशन बटन को भी टैप कर लीजिएगा ताकि जब भी मैं ऐसे वीडियो अपलोड करूं नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत से आ जाए। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं डिज़ाइन के बारे में। तो दोनों ही की डिज़ाइन जो है आप देखोगे काफ़ी कॉम्पैक्ट है, जैसे एयर डॉट की डिज़ाइन होती है वैसे ही। बट यहाँ पे मेरे अकॉर्डिंग मैं बोलूँ तो मुझे Realme का डिज़ाइन इसलिए ज़्यादा अच्छा लग रहा है क्योंकि जो Realme का लोगो है इस बार काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव इसे बनाया गया है और यहाँ पे ये जो लोगो है काफ़ी चमकदार और अट्रैक्टिव और ब्राइट करता हुआ दिख रहा है। तो ये जो है मुझे डिज़ाइन थोड़ा Realme का बेटर लग रहा है। बात करते हैं कलर के बारे में, तो यहाँ पे Redmi का जो ईयरबड एस है उसमें यहाँ पे आपको ओनली एक ही कलर वेरिएंट मिलता है, ब्लैक वाला, जबकि Realme का Buds Q ब्लैक, वाइट और येलो वेरिएंट में आपको देखने को मिलता है। तो यहाँ पे कलर जो है आप सिलेक्ट अपने हिसाब से कर सकते हो Realme Q में, और यहाँ पे जो Redmi का S है उसमें ओनली आपको ब्लैक कलर मिलता है। चलिए अब बात कर लेते हैं वेट के बारे में। तो यहाँ पे Redmi का जो बड्स S है उसका पर ईयरबड्स जो है वेट 4.1 ग्राम है, जबकि Realme का पर ईयरबड्स जो वेट है वो 3.6 ग्राम है। तो यहाँ पे Realme जो Q है वो कन्वीनियंट हो जाता है, जो कि थोड़ा बहुत हल्का है यहाँ पे Redmi के S से। चलिए बात कर लेते हैं ब्लूटूथ की। तो यहाँ पे Realme Q और Redmi का जो S है दोनों ही बड्स में आपको ब्लूटूथ 5.0 का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जो कि मेरे अकॉर्डिंग इस प्राइस सेगमेंट में काफ़ी ज़्यादा बेटर है। चलिए अब बात कर लेते हैं बैटरी कैपेसिटी की। तो यहाँ पे अगर मैं पर ईयरबड्स के बारे में बात करूँ, एक ईयरबड्स की बैटरी, तो यहाँ पे Redmi का जो S है उसकी पर ईयरबड्स जो बैटरी कैपेसिटी है वो 40 मिली एम्पायर की है, जबकि यहाँ पे Realme Q की 43 मिली एम्पायर की है। अगर बात करते हैं चार्जिंग केस के बारे में, तो यहाँ पे Redmi S जो है 300 मिली एम्पायर 300 मिली एम्पायर की बैटरी के साथ आता है चार्जिंग केस, जबकि जो Realme है उसका जो चार्जिंग केस है 410 मिली एम्पायर यानी 410 मिली एम्पायर बैटरी के साथ आता है। तो ये जो है बैटरी के मामले में भी Realme Q जो है आगे बढ़ जाता है। चलिए अब बात करते हैं म्यूज़िक टाइमिंग की। तो यहाँ पे आपको पता ही होगा Q की जो बैटरी है काफ़ी ज़्यादा अच्छी है S से, तो यहाँ पे परफॉर्मेंस भी काफ़ी ज़्यादा बेटर मिलने वाली है। तो म्यूज़िक टाइमिंग के बारे में अगर मैं बात करूँ तो Redmi का जो S है उसमें आपको 4 आवर्स की बैटरी बैकअप देखने को मिलती है, जबकि Realme Q में आपको आवर्स की बैटरी देखने को मिलती है। ये मैं बात कर रहा हूँ बड्स की। तो यहाँ पे ये जो बैटरी ज़्यादा है इसीलिए परफॉर्मेंस भी ज़्यादा हो जाती है। अब बात करते हैं स्टैंड बाय टाइमिंग की। तो यहाँ पे 12 आवर्स का टाइमिंग मिल जाता है अगर आप एक बार चार्ज करते हो चार्जिंग केस के साथ बड्स एस में। और यहाँ पे अगर रियलमी के बारे में बात करूँ, रियलमी क्यू के बारे में, तो यहाँ पे 20 आवर्स का टाइमिंग दोस्तों मिल जाता है अगर आप चार्जिंग केस के साथ यूज़ करते हो। मीन्स यहाँ पे जो चार्जिंग केस की बैटरी काफ़ी ज़्यादा बड़ी है यहाँ पे बड्स एस से, तो यहाँ आपको 20 आवर्स का म्यूज़िक बैकअप देखने को मिल जाता है रियलमी क्यू में। तो इस अकॉर्डिंग से यहाँ पे मैं बोलूँ तो रियलमी क्यू जो है बाजी मार जाता है। चलिए बात करते हैं ड्राइवर के बारे में। तो Redmi S में आपको 7.2 mm डायनामिक ड्राइवर देखने को मिल जाता है, तो Realme Q में आपको 10 mm डायनामिक ड्राइवर देखने को मिल जाता है। तो ये जो डायनामिक ड्राइवर का सपोर्ट है Realme Q में ज़्यादा है, तो यहाँ पे जो परफॉर्मेंस है डेफिनेटली Realme Q की ज़्यादा बेहतर होगी Redmi के S से। चलिए अब बात करते हैं ऑडियो कोडेक के बारे में। तो यहाँ पे जो Redmi S है उसमें आपको DSP, AAC, SBC का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे Realme Q में ओनली ACC और SBC का सपोर्ट देखने को मिलता है। तो यहाँ पे जो Redmi का S है उसमें आपको एक्स्ट्रा एक सपोर्ट देखने को मिल जाता है DSP का। अगर मैं सपोर्ट प्रोटोकॉल के बारे में बात करूँ तो Realme Q और Redmi S दोनों में ही आपको एक ही टाइप का सपोर्ट प्रोटोकॉल देखने को मिलता है, जिसमें HFP, HSP, A2DP, AVR, CP का सपोर्ट आपको देखने को मिलता है। बात करें वाटर प्रूफिंग के बारे में तो यहाँ पे दोनों में ही आपको IPX4 rating का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जिससे आप यहाँ पे अगर जिम विम में अगर इसे यूज़ करते हो और थोड़ा बहुत पसीना इसमें लग जाता है तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। स्प्लैश प्रूफ है तो आपको छोटी मोटी जो पानी की झड़प है उसे भी ये दोनों ही एयरबड्स जो है वो झेल जाएंगे। बट यहाँ पे जो केस है, केस के बारे में यहाँ पे ये नहीं बताया गया है कि IPX4 का सपोर्ट है या नहीं, तो केस को जो है आपको बचा के रखना पड़ेगा। मेरे अकॉर्डिंग इसमें आपको ये IPX4 का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है, ये सपोर्ट ओनली बड्स में ही देखने को मिलता है। तो इस केस को यहाँ से बचा के रखिएगा पानी से। बात करते हैं लो लेटेंसी मोड की, तो यहाँ पे Redmi का जो S है उसमें आपको लो लेटेंसी मोड गेमिंग का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वहीं जो Realme Q है, Realme Buds Q, उसमें अल्ट्रा लो लेटेंसी मोड का सपोर्ट देखने को मिलता है। मीन्स अगर आप गेमिंग वगैरह कर रहे हो तो यहाँ पे जो है ऑडियो काफ़ी ज़्यादा अच्छा आने वाला है और कोई भी यहाँ पे आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। अब आते हैं दोस्तों मेन टॉपिक के बारे में, और ये जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आप कोई बड्स ले रहे हो तो। यहाँ पे चार्जिंग पोर्ट के बारे में मैं बात करने वाला हूँ। तो यहाँ पे जो Redmi S है उसमें आपको चार्जिंग पोर्ट जो है micro USB normal charging port देखने को मिलता है। वहीं यहाँ पे Realme Q Buds Q के बारे में बात करो तो यहाँ पे आपको टाइप सी चार्जिंग पोर्ट देखने को मिलता है, जो कि 30 वॉट की फास्ट चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर हो जाता है, अगर रेट थोड़े बहुत इधर भी हुए तो यहाँ पे Realme Q जो है बाजी मार जाता है।
अब बात कर लेते हैं पॉपअप विंडो सपोर्ट की। तो Redmi का जो S है उसमें आपको पॉपअप विंडो सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है, जबकि Realme का जो Q है बड्स Q उसमें पॉपअप विंडो सपोर्ट देखने को मिल जाता है। अगर इस फीचर के बारे में बात करूँ तो जैसे ही आप केस को ओपन करोगे ऑटोमेटिकली फ़ोन डिटेक्ट कर लेगा कि भाई यहाँ पे केस ओपन हो चुका है और फ़ोन में आपको एक पॉपअप विंडो दिखाई देगी कनेक्टिंग के लिए। इसके लिए आपको ब्लूटूथ वगैरह सेटिंग के अंदर नहीं जाना पड़ेगा, जबकि Redmi S में आपको जाना पड़ेगा। तो यहाँ पे ये जो सेटअप है, ये जो फीचर है आपने देखा होगा आईफोन वगैरह में, एयर डॉट वगैरह में, तो यहाँ पे Realme Q जो है इस सपोर्ट के साथ आता है और यहाँ पे आपको पॉपअप विंडो सपोर्ट देखने को मिल जाता है। अब कुछ ऐसे फीचर है जो मैं फटाफट से यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पे म्यूजिक कंट्रोल जो है Realme Q और Redmi S दोनों में ही म्यूजिक कंट्रोल का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। फ़ोन कॉल कंट्रोल का जो ऑप्शन है दोनों में ही आपको देखने को मिल जाता है। और अगर वॉल्यूम कंट्रोल के बारे में बात करूँ तो दोनों में ही आपको नहीं देखने को मिलता है। वॉइस असिस्टेंट का फीचर है जो कि आपको दोनों में ही देखने को मिल जाता है, तो गूगल वॉइस असिस्टेंट दोनों में ही आप यूज़ कर सकते हो। ANC का फीचर दोनों में ही देखने को नहीं मिलता है। वेयरिंग डिटेक्शन का फीचर जो है वो भी दोनों में नहीं देखने को मिलता है। और वायरलेस चार्जिंग, जी हाँ दोस्तों, वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट दोनों में ही आपको देखने को नहीं मिलता है।
चलिए बात कर लेते हैं कंट्रोलिंग के बारे में। तो जो Redmi का S है उसमें आपको टैक्टिक कंट्रोल बटन देखने को मिल जाता है। जब भी आप इसे टैप करोगे आपके कान में टिक टॉक टिक टॉक ऐसी आवाज़ें आएगी। बट Realme का जो Q है भाई उसमें यहाँ पे आपको टच सेंसिंग बटन मिल जाता है, जिस पे टैप करके आप इजीली इसे कंट्रोल कर सकोगे।
चलिए बात कर लेते हैं सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर के बारे में जो है प्राइसिंग, और इसी को देख के हम कोई चीज़ परचेस करते हैं। तो यहाँ पे जो Redmi S है उसकी प्राइसिंग यहाँ पे भी इंडिया में लॉन्च हो चुका है, तो इसकी जो प्राइसिंग है अठारह सौ रुपये है, जबकि Redmi Realme का जो Q है अभी तक लॉन्च नहीं हुआ है और डेफिनेटली इस मंथ में लॉन्च हो जाएगा। इसकी जो चाइनीज़ प्राइस है वो यहाँ पे कुछ तेरह सौ रुपये निकल के आती है। अगर दो तीन सौ रुपये एक्स्ट्रा बढ़ भी जाए तो पंद्रह सौ से सोलह सौ रुपये तक Redmi Realme का जो बड्स Q है वो जाएगा। तो डेफिनेटली यहाँ पे प्राइसिंग के हिसाब से Redmi का जो बड्स S है वो कम है Realme Q से। लेकिन अगर मैं परफॉर्मेंस के बारे में बात करूँ, फीचर्स के बारे में बात करूँ, तो यहाँ पे Realme का Q जो है काफ़ी ज़्यादा आगे निकल जाता है। अगर बैटरी सेक्शन के बारे में बात करें, परफॉर्मेंस के बारे में बात करें, डिज़ाइन के बारे में बात करें, और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर है टाइप सी पोर्ट, यहाँ पे आपको चार्जिंग पोर्ट देखने को मिल जाता है फास्ट चार्जिंग के साथ। और Redmi S में आपको यहाँ पे 7.2 mm का डायनामिक ड्राइवर देखने को मिलता है, जबकि Realme Q में आपको 10 mm का डायनामिक ड्राइवर देखने को मिलता है। तो डेफिनेटली जो साउंड क्वालिटी है Realme Buds Q की ज़्यादा बेहतर आने वाली है। तो आपको क्या लगता है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर से बताएगा, बट मेरे अकॉर्डिंग आपको Realme Q के साथ जाना चाहिए, Realme Buds Q के साथ। तो फटाफट से कमेंट्स करके मुझे जरूर से बताइएगा कि आप क्या सोचते हैं, आपको कौन सा परचेस करना चाहिए। Realme के रिगार्डिंग और भी कोई क्वेश्चन आपके माइंड में चल रहे होंगे मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर से पूछेगा, या फिर टेलीग्राम ग्रुप को भी आप ज्वाइन कर सकते हो। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तब तक के लिए दोस्तों बोलते रहिए, वंदे मातरम।
Yeah.